आज वीडियो बनाएंगे how to make bread, कैसे bread बनाता है, इन घर में कैसे bread बनाएंगे, उसका जो recipe है मैं आज शेयर करने वाला हूँ। ठीक है, फर्स्ट मैदा ले लेना चाहिए। मैदा ले लेंगे, वन किलो मैदा लेते हैं, सेवन ओके वन किलो मैदा ले लिया। उसके बाद इसको ट्रायल कर देंगे। ओके, ईस्ट जाएगा इसमें, ईस्ट जाएगा ट्वेंटी ग्राम। ओके, इसमें सॉल्ट जाएगा, इसमें इतना, ये भी ट्वेंटी ग्राम जाएगा। ओके, इसके बाद इसमें शुगर डालेंगे forty gram only. Okay, forty fifty sixty no no problem. Taste जिधर जो चलता है उसके हिसाब से डालना पड़ता है। तो इधर इधर फोर्टी डालते हैं, हम इंडिया में डालते थे ये हंड्रेड ग्राम। अभी इधर चलता है, इसको बोलता है स्टेबलाइजर, ये दस ग्राम लेना पड़ता है स्टेबलाइजर। इंडिया में इसको bread इम्प्रूवर ग्लूटेन भी बोला जाता है, ग्लूटेन मिल जाता है इसके बदले में, बट इधर स्टेबलाइजर मिलता है। इसके बाद इसमें टेन ग्राम bread इम्प्रूवर भी देना है, ten gram bread improver. Okay, मैं recipe दिखाने के लिए एक किलो का recipe डाला, बट मेरा इधर बाक में बनता है, टेन किलो का बनना है। ठीक है, फिर इसको मिक्स करना है, तो मशीन में डालना है और इसमें हंड्रेड ग्राम बटर बटर देना पड़ता है। इससे इसके बाद इसमें छह सौ ग्राम, एक किलो में छह सौ ग्राम डालता है, छह सौ ग्राम छह सौ एम एल पानी जाता है, छह सौ फाइव फिफ्टी मैदा के हिसाब से डालना पड़ता है। ठीक है, इसके बाद लॉक किया, पहले स्लो में, फर्स्ट गियर में। ओके, इसको अच्छे से मिक्स करना चाहिए। ये है bread बनाने का प्रोसेस। जो पहले फ्लावर लिया, ईस्ट लिया, सॉल्ट लिया, उसके बाद जाके इसको डो मशीन में डाला, इसमें पानी डाल के घुमाया। ओके, सबसे इजी मेथड है bread बनाने के लिए, जो घर में भी बना सकते हैं। घर में थोड़ा प्रूफ देना पड़ेगा ऐसे हाथ से मिक्स करने के बाद, या अभी डो नीडल घर में मिलता भी है। ठीक है, सी डो मशीन कैसे अच्छे से घूम डो नीडिंग हो रहा है, इसको डो नीडिंग बोला जाता है। ठीक है, तो अच्छे से नीड होता है। उसके बाद मिक्स होने के बाद, प्रॉपरली मिक्स होने के बाद उसके बाद इसमें बटर डालना है। One minute finish. ठीक है, इसके बाद मोल्ड रेडी करना पड़ेगा, bread मोल्ड। उसको ऑयल ग्रीस करना पड़ता है। इधर ऑयल स्प्रे मिलता है, इसलिए ऑयल स्प्रे करना पड़ता है, नहीं तो आप लोग घर में करोगे तो घर में ऑयल ब्रश कर देना है। ठीक है, अच्छे से ऑयल ब्रश कर देना है, तब रिमूव अच्छे से होता है bread. अदर अदरवाइज नहीं तो वो चिपक जाता है bread. ठीक है, उसको अच्छे से ऑयल ब्रश करना पड़ता है। एक किलो के लिए दो मोल्ड में हो जाता है। एक किलो एक किलो का recipe यूज़ करेंगे तो दो दो मोल्ड काफ़ी होता है। इधर मैंने यूज़ कर रहा हूँ दस किलो का, इसलिए मेरे को बारह से बारह से पंद्रह मोल्ड चाहिए। जब अच्छे से डो मिक्स हो जाता है उसके बाद दो नंबर में स्पीड करना पड़ता है, तो डो अच्छे से मिक्स हो जाता है। अभी सबका यही क्वेश्चन होता है, जो हम तो डो तो लगा दिया, डो क्या हुआ है या नहीं हुआ है कैसे पता चलता है? तो सिंपली मेथड है, डो को लो ऐसे हाथ से ऐसे धीरे धीरे करके खींचते रहो। अब ये खींचेगा तो एक ग्लूटेन निकलता है, उसे देखा इतना पतला सा, फिर भी फट नहीं रहा है। जब फट जाएगा तब जाके वो डो नहीं हुआ, जब नहीं फटता है तब पता चलता है डो हो गया। सिर्फ ओके, ऐसे ही पता चलता है जो डो हो गया। इसके बारे में बाद में वीडियो बनाते हैं, कैसे ग्लूटेन चेक करते हैं, कैसे क्या होता है, वन बाय वन स्टेप हम बाद में बात करेंगे। अभी हम काटेंगे दो केजी में, मैं वन के जी में मैं बोला था टू bread निकलेगा, तो टू bread मेरा मोल्ड के हिसाब से बारह सौ ग्राम डालना पड़ता है, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी ग्राम डालना पड़ता है। ठीक है, अभी पहले हम ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी फिफ्टी ग्राम निकालते हैं।
चलो ये हो गया one hundred seventy five, two hundred forty, fifty gram. Okay, two hundred fifty gram, fifty five. Okay, mould के हिसाब से डिफरेंट होता है। इधर मोल्ड ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी, इधर एट हंड्रेड भी जाता है, ठीक है। ओके, इसको फोल्ड करते हैं पहले, इसको पहले आराम से फोल्ड कर लीजिए। ऐसे फोल्ड करने के बाद इसको राउंड और लॉन्ग शेप में, कोई कुछ भी शेप में इसको थोड़ा देर के लिए रेस्ट करना पड़ता है, ठीक है। थोड़ा देर ऐसे आउटसाइड में रेस्ट कर लो, थोड़ा देर के बाद और रेस्ट करने के बाद okay, after ten twelve minute के बाद इसको लो, तो पहले सेपरेट करो। फोल्ड मेन है, जो bread का जो फोल्ड होता है वो मेन होता है, ठीक है। मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। बस साइड से फोल्ड करना पड़ता है, साइड से फोल्ड करने के बाद इसको सिंपल मेथड है, कोई डिफिकल्ट नहीं है। इसको आराम से वन बाय वन ये जो है ये बंद करना जरूरी है, अदरवाइज bread में होल हो सकता है। ओके, ले लिया। इसके बाद जो ब्रिज किया हुआ मोल्ड था ना, जो ब्रिज किया हुआ मोल्ड था, इसके अंदर ये डाल, मैं दिखा देता हूँ। इसके अंदर मोल्ड है, इसके ऊपर थोड़ा जो bread का कलर अच्छा आने के लिए थोड़ा ऑयल स्प्रे और ऑयल लगा दो। उसके बाद इसमें ऐसे प्रेस कर देना चाहिए तो bread अच्छे से होता है। हो गया bread का। इसके बाद चलो लेड लगा देते हैं, फिनिश, हमारा bread फिनिश। सो इसको बेक करेंगे after half an hour, forty five minute लगता है इसको प्रूव होने के लिए। फोर्टी फाइव मिनट के बाद बेक करेंगे। पहले ओवन सेट करेंगे, चलते हैं पहले ओवन सेट कर लेते हैं। हमारा जो ओवन है ये है, स्टार्ट कर लेते हैं। चेक करना हमेशा ज़रूरी है, मैं बहुत बार जला दिया ऐसे करके, ठीक है। इसके लिए ओवन जो है इसको टू फोर्टी भी टेम्परेचर देना है। कोई कोई ओवन डिफरेंट लेता है, टू हंड्रेड में भी हो जाता है, बट इधर टू फोर्टी देना पड़ता है, वो ओवन के हिसाब से पड़ता है। टू फोर्टी इधर इकोनॉमी लगता है, इधर टू बाई वन इकोनॉमी नहीं देना पड़ता है, टू बाई वन लगता है इधर।
ओके ओके, ये वीडियो के चक्कर में मेरा टाइम चला जा रहा है। ओके, सारे सेट हो गया। ओके, थर्टी मिनट के लिए bread होता है, थर्टी फोर्टी मिनट लगता है, थर्टी से थर्टी फाइव मिनट में bread हो जाता है।